नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सतीश कुमार एक बार फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों आज आपको बैकग्राउंड में थोड़ा सा आपको नॉइज़ देखने को मिल सकता है, क्योंकि देखिए पड़ोस में शादियां हैं और जैसा कि पता है कि मैं भी काफ़ी दिनों के बाद आज एक शादी में से आया हुआ हूँ। तो अगर आपको बैकग्राउंड में नॉइज़ सुनाई देता है तो दोस्तों उसमें मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि दोस्तों ये सब भी एक देखिए हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। तो दोस्तों अब हम लौटते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे शेयर्स के बारे में जो कि देखिए काफ़ी अच्छे हैं और जिनका फंडामेंटल्स काफ़ी मजबूत है। और दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए जैसे कि वॉरेन बफेट जी बोलते हैं कि हमें हमेशा हमारा पैसा वहाँ लगाना चाहिए जहाँ पर हमारा जो इन्वेस्टमेंट है उस पर देखिए टेक्नोलॉजी चेंज का इफेक्ट कम से कम हो। एग्जाम्पल के तौर पे मैं टेलीकॉम सेक्टर से काफ़ी दूर रहता हूँ। अब देखिए एक समय था जब एयरटेल नंबर एक पे होता था और उसके बाद वोडाफोन और फिर आइडिया का नंबर आता था, लेकिन जैसा कि आपको पता है कि 2016 में जैसे ही जियो आया उसके आने के बाद से देखिए भारतीय एयरटेल देखिए काफ़ी पिछड़ चुका है और वहीं पे आइडिया और वोडाफोन का क्या हाल है वो आप सबको ही पता है। तो दोस्तों देखिए टेलीकॉम सेक्टर के अंदर अभी मान लीजिए फोर जी है, आने वाला समय फाइव जी है, उसके बाद फिर क्या होगा हमें नहीं पता। ऐसे में हमारी जो इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर कंटिन्यूस एक खतरा बना रहता है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन ऐसी फंडामेंटल मजबूत कंपनियों के बारे में जो कि हमारे पोर्टफोलियो के अंदर जरूर होनी चाहिए। तो दोस्तों लिस्ट में पहला नाम होगा हमारा बर्जर पेंट। अब देखिए बर्जर पेंट इंडिया के अंदर नंबर दो पे आती है एशियन पेंट के बाद, और वहीं पे एशिया के अंदर नंबर चार पे आती है और पूरे वर्ल्ड के अंदर बर्जर पेंट सातवें नंबर पे आती है। बर्जर पेंट को अपना 80 से पचासी परसेंट का रिवेन्यू होम डेकोरेटिव पेंट से आता है जो कि हमारे घरों में यूज होता है, और वहीं पे 15 से 20 परसेंट का रिवेन्यू इन इंडस्ट्रियल सेगमेंट से आता है। अब इंडस्ट्रियल सेगमेंट के अंदर भी इन्हें ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर से काफ़ी बड़ा रिवेन्यू मिलता है। और जब हम इनके नेट प्रॉफिट और रिवेन्यू पर नजर डालते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हो इनका रिवेन्यू कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, वहीं पे इनका नेट प्रॉफिट में भी काफ़ी इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं पे जो इनका रिटर्न ऑन इक्विटी है देखिए 2020 के बाद से थोड़ा सा इनका आ, कम हमें देखने को मिला है। वहीं पे डेट टू इक्विटी इनका कंट्रोल में है। इसके बाद मैं आपको ले चलता हूं बर्जर पेंट के चार्ट पे, जहां पर हमें देखने वाले हैं कि कहां पर हम इस शेयर को बाय कर सकते हैं और प्रेजेंट में ये अपने बावन वीक हाई से कितना नीचे अभी हमें मिल रहा है। बर्जर पेंट अपने बावन वीक हाई से इस समय लगभग तीस परसेंट के डिस्काउंट पर हमें मिल रहा है। तो अगर हमें इन फ्यूचर में ये कुछ हमें 560-70 की रेंज में मिलता है तो मुझे लगता है कि वो एक काफ़ी अच्छा लेवल होगा इस शेयर को बाय करने का। तो इस शेयर को आप एसआईपी मोड में अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में ऐड जरूर करके रख लीजिए। इसके बाद दोस्तों लिस्ट में दूसरा नाम होगा हमारा रिलैक्सो फुटवेयर। अब देखिए रिलैक्सो फुटवेयर के पास काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है, जैसे कि खुद रिलैक्सो, उसके बाद स्पार्क्स, फ्लाइट, बहामास, और आपने इनकी टीवी पे ऐड जरूर देखी होगी। तो देखिए रिलैक्सो फुटवेयर एक बहादुरगढ़ जो कि हरियाणा में ही है, तो वहाँ की एक एक कंपनी है और टोटल इनके पास जो है सात मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है, जिनमें से पांच तो केवल बहादुरगढ़ के अंदर ही है।
तो देखिए रिलैक्सो फुटवेयर की जो कैपेसिटी है वही इनकी सबसे बड़ी पावर है। अगर आपने इनके फुटवेयर यूज़ किए होंगे तो आपको लगेगा कि ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, लेकिन इनके जो प्राइस है वो काफ़ी कम देखने को मिलते हैं जो कि इनके कंपटीटर हैं। तो देखिए इसके पीछे का मेन कारण है जो इनके पास जो कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है। इनके पास इतनी कैपेसिटी है कि जो इनके ब्रांडेड कंपटीटर हैं उनसे इनके पास 3 गुना कैपेसिटी है। अगर आप उन सब की कैपेसिटी को जोड़ भी दोगे तो देखिए इनकी कैपेसिटी साल की 30 करोड़ पेयर बनाने की है, यानी कि साल में ये 30 करोड़ जोड़ी फुटवेयर बना सकते हैं। तो दोस्तों यही कारण है कि जो इनके कॉस्टिंग होती है वो काफ़ी कम रहती है और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी बेहतर रहती है। अब दोस्तों हम एक बार नज़र डाल लेते हैं कि जो इनका पास्ट में रिवेन्यू कैसा रहा है। रिलैक्सो का रिवेन्यू काफ़ी साल से लगातार बढ़ रहा है। वहीं पे नेट प्रॉफिट में देखिए 2021 के बाद से जरूर हमें एक छोटा सा डिप देखने को मिला है। वहीं पे कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी थोड़ा सा कम रहा है। इसका पीछे का रीजन कंपनी ने यही बताया है कि जो महंगाई दर है वो देखिए काफ़ी बढ़ रही है, जो इनके रॉ मटेरियल के प्राइसेस हैं वो काफ़ी तेज़ी से बढ़े हैं। वहीं पे कंपनी के ऊपर जो डेट टू इक्विटी है वो देखिए नामात्र केवल 0.01 है अभी। अब दोस्तों मैं आपको रिलैक्सो फुटवेयर के चार्ट पे लेके चलता हूँ। दोस्तों रिलैक्सो फुटवेयर भी अपने बावन वीक हाई से लगभग 35% नीचे है। तो देखिए ये अपने ऑलमोस्ट सपोर्ट के पास इस समय खड़ा हुआ है, जो कि मुझे लगता है कुछ 850 के आसपास इसको एक बार जरूर टेस्ट करना चाहिए। और अगर ये फ्यूचर में यहाँ पे आता है तो हमको इसमें एसआईपी मोड में जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए। दोस्तों फुटवेयर सेगमेंट एक ऐसा सेगमेंट है जिस पे टेक्नोलॉजी का कोई भी असर हमें देखने को नहीं मिलेगा, चाहे कैसे भी टेक्नोलॉजी आ जाए इंसान नंगे पैर तो देखिए नहीं चलेगा। अब दोस्तों लिस्ट में तीसरी कंपनी होगी हमारी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। अब देखिए हमारे पास जब भी कोई हमें शेयर बाय करना होता है तो हमारे पास देखिए दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो हम एनएसई से बाय करते हैं या फिर हम बीएसई से बाय करते हैं। तो देखिए अभी तक इंडिया के अंदर एनएसई देखिए लिस्टेड नहीं है, तो हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है जहां पर हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो वो होता है हमारा बीएसई। अब देखिए जब भी कोई स्टॉक हम बाय करते हैं तो एक फिक्स अमाउंट इन एक्सचेंज के पास जाता है एज ए कमीशन। तो दोस्तों यही इनका एक रिवेन्यू सोर्स होता है। इसके अलावा भी देखिए इनके पास काफ़ी सारे और रिवेन्यू सोर्स हैं, तो इस पे अभी तक देखिए मैंने कोई डेडिकेटेड वीडियो नहीं बनाया है। मुझे लगता है कि आने वाले समय के अंदर बीएसई काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है और पास्ट में भी इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न हमें दिया है। तो देखिए प्रेजेंट में ये कंपनी का शेयर अपने बावन वीक हाई से लगभग 45% नीचे अभी मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ से भी इस शेयर में देखिए अभी नीचे जाने की कैपेसिटी हमें देखने को मिलती है। तो अगर फ्यूचर में आपको ये 500 के नीचे मिलता है तो आपको इस शेयर में एसआईपी मोड में अपनी इन्वेस्टिंग कर सकते हैं, अगर आपको इस कंपनी का बिजनेस समझ में आता है तब। तो दोस्तों ये थी तीन फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनियां जो कि अपने बावन वीक हाई से 30 से 40% नीचे अभी ट्रेड कर रही हैं। और दोस्तों अगर आपको इन कंपनियों का बिजनेस समझ में नहीं आता तो कोई बात नहीं, अभी हमारे पास और भी कंपनियां जिसको हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस जरूर करेंगे। तो दोस्तों अब मैं आपका दोस्त सतीश कुमार मिलता हूं आपसे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।